बारत की दस सबसे शक्तिशाली मिलिटरी फोसेस देश के किसी भी कोने में जब भी न्याय कानून की स्थिथी बिगरती नजर आए तो ऐसी स्थिथी को सम्हालने के लिए सेंट्रल और स्थिथी में भी ये जवान देश वासियों की सेवा में सबसे आगे रहते हैं 9. Special Protection Group Commando Battalion for Resolute Action यानि की कोब्रा CRPF की एक विशेश फोस है जिनका काम है देश को नकसलवाद के चंगोल से बचाना 2008 में बनाई गई इस Rapid Action Force ने अभी तक भारत से ना जाने कितने नकसलवादी संगठनों का सफ़ाया कर दिया है कोब्रा कमांडोस को जंगली इलाकों में लड़ाई करने, फेस बदलने, पैरशूट से कूदने और अपने लक्षे पर सटीक निशाना लगाने की विशेश ट्रेनिंग दी जाती है 2001 में हुए मुंबई हमले के बाद महराष्ट सरकार ने भारत के सबसे काबिल और युवा कमांडोस की एक विशेश फोर्स बनाई, जिसे फोर्स वन कहते है इस फोर्स का सिर्फ एक ही लक्ष है, सपनों की नगरी कही जाने वली मुंबई को हमेशा सुरक्षित रखना फोर्स बन दुनिया की सबसे तेजी से काम करने वाली स्पेशल फोर्स इसमें से एक है आपको जानकर हैरानी होगी कि ये किसी भी आक्षिन की तैयारी 15 मिनिट से भी कम वक्त में कर सकते हैं अब NSG का नाम तो आप सभी ने सुना होगा ब्लैक कैट्स के नाम से प्रसिद ये कमांडोज भरत की सबसे बहतरीन आतंक विरोधी फोर्स हैं आपने इन कमांडोज को VIP की सेक्योरिटी में और आतंकी हमलों को नाकाम करते देखा होगा एक NSG कमांडो बनना कितना कठिन है ये आप इसी बात से समझ सकते हैं कि 80 प्रतिशत से ज्यादा जवान इसकी ट्रेनिंग को पूरा नहीं कर पाते और जो पूरा कर भी लेते हैं उन्हें फैंटम NSG कमांडोज बनने के लिए 9 महीनों की कड़ी ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है चार घातक फोर्स इनका सिर्फ नाम ही घातक नहीं है बलकि देश की दुश्मनों के लिए बेहत घातक सावित होते हैं देश की सीना की हर बटालियन के साथ घातक सीना की एक टुकडी भी होती है इन फोर्सेस के पास दुनिया के सबसे उन्नत हतियार होते हैं और ये कमांडोस हर परिस्थिती का सामला करने के लिए पूरी तरह प्रशक्षित होते हैं इनका सिर्फ एक ही लक्ष है दुश्मन को ज्यादा से ज्यादा नुक्सान पहुचाना शाहरेरिक और मांसिक रूप से सबसे फिट सैनेख ही घातक फोर्स में शामील हो सकते हैं तीन गरुड कमांडो फोर्स बारती एर फोर्स की स्पेशल यूनिट है ये रापिड एक्षिन फोर्स देश की हवाई सीमा की सरक्षा के लिए जरूरी हर कला में माहिर है एक गरूर कमांडो बनने के लिए तीन साल की गड़ी ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है इस ट्रेनिंग के दुरान इन कमांडोस को हवाई युध, सठीक निशाना लगाने, खुजबीन और बचाव, घने जंगलों और बरफीले इलागों में जीवित रहना और हवाई जहाजों को हाई जैक होने से बचाने की सभी तकनीकों को सिखाया जाता है सच में दोस्तों, इन कमांडोस का देश प्रेम देखकर सर गर्फ से उचा हो जाता है दो पैरा कमांडोस 1966 में बनी ये पैरा कमांडो फोर्स भारत की सबसे ज्यादा ट्रेंड स्पेशल फोर्स है इस फोर्स में शामल होने वाले कमांडोस को दुनिया की सबसे कठिन मिलिटरी ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है जिसमें उन्हें शारीरिक, मांसिक और बौधिक एक अगरता की सभी परीक्षाओं में खड़ा उतरना जरूरी है जमीन से लेकर आसमान और समुद्र की गहराईयों तक पैरा कमांडोस विकट से विकट परिस्थिदी का सामना करने में सक्षम है 1971 में पाकिस्तान से लड़ाई, 1984 के कुख्यात आपरेशन, ब्लू स्टार और 1999 के कार गिल युद में पैरा कमांडोस में अपनी असीमित काबिलियत का प्रदर्शन किया है एक मार्कोस, मेरीन, कमांडोस या मार्कोस भारती जलसीना की एक विशेश सैने टुकडी है जिसका काम है समुदरी रास्ते से देश में आने वाले किसी भी खत्रे को जल से जल्द खत्म कर देना मार्कोस का कमांडो बनने के लिए आपको बहुत ही कठिन मांसेक और शारीडिक चुनोतियों से गुजरना होता है आठ दिन तक चलने वाली इनकी ट्रेनिंग इतनी कठिन होती है कि इसे हेल्स्वी की यानि की नरक का सब्ता भी कहते है इसलिए इसकी ट्रेनिंग दुनिया की सबसे कठिन ट्रेनिंग मानी जाती है ये कमांडोस किसी भी स्थिती में गोली चला सकते हैं यहां तक ही आइने को देखकर पीट के पीछे भी और वो भी पलक छबखने की गती से मारकोस को दाड़ी वाला फौज भी कहते हैं क्योंकि ये कमांडोस दाड़ी लगा कर अपने भेश बदलने में माहिर हैं तो दोस्तों ये हैं भारत की दस सबसे शक्तिशाली मिलिटरी फोसेस किसी ने सही कहा है हम देश वासी बिना किसी फिक्र के सिर्फ इसलिए अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं क्योंकि भारत के वीर सेने का अपने परिवार और अपने सपनों का बलिदान देकर भारत माता की रक्षा के लिए हमेशा लगे रहते हैं देश के नवीर सबूतों को हम नमन करते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेर करना ना भूलें धन्यवाद